नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। हमारी आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं परमाणु युद्ध की। दरअसल बीते दिनों रशिया की तरफ से यह घोषणा कर दी गई है कि वो परमाणु युद्ध जल्द ही शुरू कर सकता है और यूक्रेन पे अगर उसने परमाणु हमला किया तो यह हमला केवल और केवल परमाणु हमला यूक्रेन पे ही नहीं करेगा, बल्कि यह नाटो के सभी देशों पे भी परमाणु हमला करेगा। लेकिन इस घोषणा के पीछे एक खास कारण है, उस कारण को समझना जरूरी है। उस कारण के साथ ही हमें यह भी समझना जरूरी है कि अगर कभी भी किसी भी स्थिति में रशिया न्यूक्लियर वॉर शुरू करता है और परमाणु हथियारों से हमले करता है तो उस दौरान दुनिया पे क्या प्रभाव पड़ सकता है और रशिया की जो न्यूक्लियर पावर है वो किस प्रकार की है उसके पास में। तो सभी चीज़ों को समझेंगे हमारी आज की इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले न्यूज़ को देखते हैं और बाकी चीज़ों को समझते जानते हुए आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। तो देखिए, हमारी न्यूज़ कह रही है कि पुतिन ने दी परमाणु बम की धमकी, रूस के एटमी जखीरे में है कौन कौन से महाविनाशक हथियार, क्या करेंगे इस्तेमाल। तो इन सभी बातों को समझना जरूरी है और क्या क्या चीजें हो रही हैं वो सब कुछ देखते हैं। दरअसल बीते दिनों चर्चाओं में जो अनाउंसमेंट रही वो अनाउंसमेंट रशिया की तरफ से थी, यानी कि व्लादिमीर पुतिन ने यह घोषणा की थी कि वो यूक्रेन और सभी नाटो देशों के ऊपर परमाणु हमला कर सकता है। यह घोषणा इसने एक खास बात के साथ की, यानी कि जिस समय पुतिन साहब बातें कर रहे थे तो पुतिन ने यहाँ पर यह भी कहा कि वो अपनी परमाणु नीति की समीक्षा करेगा और अपनी परमाणु नीति में कुछ परिवर्तन करने के लिए काम करेगा। अब रशिया की तरफ से हमने दो बातें देखी। पहली बात तो ये देखी कि उसने यह कहा कि परमाणु नीति की समीक्षा करेगा, रिव्यू करेगा और चीजों को बदलेगा। साथ साथ उसने यह कहा कि वह अगर परमाणु हमला करता है तो यूक्रेन सहित सभी नाटो देशों पे करेगा, जिसमें अमेरिका भी शामिल है, यह भी समझ लीजिएगा आप, ठीक है। अब दरअसल उसने ये कहा क्यों, इसके पीछे का कारण भी हम लोग को पहले जानना समझना होगा। तो देखिए, रशिया की तरफ से इस प्रकार की घोषणा के पीछे का जो मेन कारण है वो मेन कारण हो रखा है अभी वर्तमान में चलता हुआ Russia Ukraine War. और Russia Ukraine War के अंदर हम देखते हैं कि वेस्ट का इन्वॉल्वमेंट। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि यूक्रेन एक छोटा सा देश है, कोई बहुत बड़ा देश तो नहीं है, लेकिन एक छोटा देश होने के बावजूद वो लगातार टिका हुआ है रशिया के सामने वर्ष 2022 से। अब इस टिके होने के पीछे का कारण जो है वो सभी को पता है, वो यह है कि लगातार वेस्ट हर एक मामले में ज़ेलेंस्की को सपोर्ट कर रहा है और ज़ेलेंस्की का सपोर्ट करते हुए सभी चीजें ऐसे करवा रहा है। और केवल ये सपोर्ट सिर्फ और सिर्फ मॉरल सपोर्ट ही नहीं है, बल्कि आप हथियार भी दे रहे हैं, गोला बारूद भी दे रहे हैं, इसके साथ साथ आप फाइनेंशियल असिस्टेंस भी इसको प्रोवाइड कर रहे हैं। हर एक मोर्चे पे जहां जहां मदद हो सकती है आप सभी मोर्चे पे ज़ेलेंस्की को मदद कर रहे हैं, ये चल रहा है। अब इसी बीच एक नई चीज सामने, और ये जो नई चीज सामने आई है वो सामने आई है ज़ेलेंस्की की तरफ से। दरअसल ज़ेलेंस्की ने वेस्टर्न कंट्रीज से कुछ परमिशन मांगी। इन्होंने वेस्टर्न कंट्रीज से कहा कि मुझे रशिया के अंदर लंबी दूरी के हथियारों का इस्तेमाल करने की अनुमति दी जाए।
ये स्टेटमेंट अपने आप में बहुत ज़्यादा बड़ी थी और ये स्टेटमेंट बहुत सारी चीज़ें बताती भी है। दरअसल अभी तक हम लोगों ने यह देखा कि वॉर जो है वो अंदर तक नहीं चल रहा है, अभी बॉर्डर वाले एरिया में ही खासतौर पर चल रहा है। हालांकि यूक्रेन थोड़ा छोटा सा देश है तो इसी वजह से जो रशिया के हथियार हैं वो थोड़ा अंदर तक भी पहुंच पा रहे हैं, लेकिन रशिया के काफी अंदर तक चीजें अभी तक गई नहीं है। लेकिन ज़ेलेंस्की ने जिस प्रकार वेस्टर्न कंट्रीज से ये बात कही और कहा कि मुझे रशिया के अंदर काफी अंदर तक हमला करने की इजाज़त दी जाए, रशिया के अंदर मुझे लंबी दूरी की मिसाइल या हथियार चलाने की इजाज़त दी जाए, तो इसकी मुझे आप परमिशन दे दीजिए। अब इस प्रकार से परमिशन मानना साफ तौर पर स्पष्ट करता है कि अब व्लादिमीर ज़ेलेंस्की सिर्फ और सिर्फ बॉर्डर वॉर पे ही नहीं टिके रहना चाहते। ये चाहते हैं कि अगर मैं हथियारों का इस्तेमाल कर रहा हूं तो मैं रशिया के अंदर तक करूं और उसको बड़े स्तर पर प्रभावित करूं। अब जैसे ही ज़ेलेंस्की की तरफ से इस प्रकार की स्टेटमेंट आई, उसके बाद तुरंत यह देखा गया कि पुतिन अलर्ट हो गए और पुतिन ने अलर्ट होते ही कुछ खास बातें शुरू कर दी। तो पुतिन की ये दो बातें आई हैं। पहला ये आया है कि भाई अगर पुतिन ने न्यूक्लियर अटैक किया तो न्यूक्लियर अटैक यूक्रेन सहित सभी नाटो देशों पे होगा। दूसरा इन्होंने कहा कि ये अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को रिव्यू करेंगे। अब न्यूक्लियर पॉलिसी को रिव्यू क्यों करना चाहते हैं उसके पीछे का रीजन भी समझ लीजिए। दरअसल अभी वर्तमान में जो रशिया की न्यूक्लियर पॉलिसी है वो अलग है और आने वाले समय में जो ये समीक्षा की बात कर रहे हैं उस समीक्षा के बाद से रशिया की न्यूक्लियर पॉलिसी पूरी तरह से उलट जाएगी। अभी दरअसल हम लोग यह देखते हैं कि रशिया की न्यूक्लियर पॉलिसी में बताती है कि आज के समय में रशिया केवल उन्हीं देशों के खिलाफ न्यूक्लियर अपने वेपन्स का इस्तेमाल कर सकता है जो ऑलरेडी पहले से ही न्यूक्लियर संपन्न हो, यानी कि जिन देशों के पास न्यूक्लियर वेपन्स है रशिया केवल उन्हीं देशों के ऊपर ही न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल कर सकता है। तो अभी की पॉलिसी यह कहती है कि भाई nuclear weapons versus nuclear weapons की ही इसकी पॉलिसी है, इसके अलावा नहीं। लेकिन अब ये कह रहा है कि मैं समीक्षा करूंगा। समीक्षा क्यों करूंगा? क्योंकि भाई अभी तक यूक्रेन न्यूक्लियर वेपन्स के फील्ड में आया नहीं है और इसने अपने न्यूक्लियर हथियार तैयार नहीं किए। अब जब यूक्रेन के पास में न्यूक्लियर हथियार नहीं है तो इस स्थिति में यह संभावना है कि आप लंबी दूरी के हथियार छोड़ने के लिए, चलाने के लिए तैयार हैं। इस मामले में वेस्ट का आपको सपोर्ट मिल रहा है। तो इसी बीच ये देखा गया, इन्होंने अपनी समीक्षा की बात की और अब यह कह दिया है कि आने वाले समय में हम समीक्षा के माध्यम से चीजों को इस प्रकार बदलेंगे कि रशिया सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर पावर कंट्रीज के खिलाफ ही नहीं बल्कि नॉन न्यूक्लियर पावर कंट्रीज के खिलाफ भी परमाणुओं का इस्तेमाल करने में सक्षम होगा। यानी कि सिर्फ ये अपनी पॉलिसी को इस प्रकार बदलेंगे कि अब हम सिर्फ और सिर्फ परमाणु संपन्न देशों के खिलाफ ही इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि गैर परमाणु संपन्न देशों के खिलाफ भी अपने परमाणु हथियारों का इस्तेमाल करने में सक्षम होंगे और इस्तेमाल जरूर करेंगे। ये बात अपने आप में काफी अहम है और इस बात ने पूरी दुनिया के खिलाफ, पूरी दुनिया के सामने कुछ चिंताओं को प्रस्तुत कर दिया है। और आज के समय में पूरी दुनिया ही परेशान है और वो सोच रही है कि अब आगे क्या होने वाला है और चीजें किस प्रकार से बदलेंगी।
यहाँ पर एक खास बात और देखने को मिली है जो पुतिन की तरफ से मिली है, वो यह है कि पुतिन फिलहाल मिसाइल अटैक को लेकर के काफ़ी अलर्ट में है और इन्हें किसी भी प्रकार से ऐसा लगता है कि मेरे खिलाफ एक बड़ा हमला हो रहा है, तो उस स्थिति में माना जा रहा है कि ये न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं। वहीं दूसरी खास बात इन्होंने यहाँ पर यह भी कही है कि अगर कभी भी मेरे ऊपर लंबी दूरी के हथियार छोड़े जाते हैं तो उस स्थिति में यूक्रेन तो टारगेट है ही है, क्योंकि वॉर उसका चल रहा है। वहीं अगर मैंने किसी भी स्थिति में ऐसा पाया कि यूक्रेन के द्वारा छोड़ा गया हथियार यूक्रेन का नहीं है, किसी वेस्टर्न कंट्री का है या किसी नाटो कंट्री का है, तो किसी को भी बख्शा नहीं जाएगा। क्योंकि ये बात सबको पता है कि सपोर्ट तो दिया जा रहा है पीछे से, ये बात खुद पुतिन भी जानते हैं। तो इसी वजह से पुतिन ने वार्निंग दी है कि अगर मेरे ऊपर ऐसा हथियार आया जो यूक्रेन का नहीं है बल्कि किसी नाटो कंट्री का हुआ, तो समझ लीजिएगा कि वॉर बड़ी होगी। और सभी नाटो कंट्री को क्यों शामिल किया है पुतिन ने अपनी स्टेटमेंट में, उसके पीछे का रीजन भी समझ लीजिए। दरअसल नाटो चार्टर के तहत शुरुआत से ही ये खास बात मेंशन है कि अगर कभी भी किसी भी नाटो देश के ऊपर हमला होगा तो उस स्थिति में सभी नाटो सदस्य उस हमले को अपने ऊपर हमला मानेंगे और सामूहिक रूप से उस देश के विरोध ये खड़े हो जाएंगे। तो इसी वजह से किसी एक देश को टारगेट करने की जगह पुतिन ने कहा है कि अगर हमला करेंगे तो फिर सभी नाटो देशों के ऊपर करेंगे, किसी एक के ऊपर नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर अब यूक्रेन के लिए खास वार्निंग है कि हथियार अपने इस्तेमाल करोगे तो ठीक, अगर कभी भी किसी वेस्टर्न कंट्री का या नाटो कंट्री का हथियार छोड़ दिया तो ये अकेले यूक्रेन के लिए ही नहीं बल्कि सभी नाटो देशों के लिए भी एक बड़ी समस्या खड़ी कर सकता है और बड़ी दिक्कतें दे सकता है। आज के समय में जो रूस की स्थिति है, रूस की स्थिति इस प्रकार से है कि रूस हर एक मामले में पूरी तरह से परमाणु संपन्न है और परमाणु संपन्न रहने का मामला इसका इस प्रकार है कि दुनिया में सबसे ज्यादा हथियारों का जखीरा है, सबसे बड़ा हथियारों का जखीरा ये खुद ही लेकर के बैठा हुआ है। तो इस स्थिति में समझ लीजिए कि जब सबसे बड़ा हथियारों का जखीरा इसी के पास है तो इस मामले में ये एक दुनिया, यानी कि जो हमारे आज के समय में पूरी की पूरी दुनिया बनी हुई है, उस दुनिया को कई बार खत्म करने की ताकत अपने पास रखता है। ये अपने आप में रशिया की पावर को दिखा रहा है। और रशिया किसी भी मामले में आज के समय में कमजोर तो है ही नहीं, पहले भी नहीं था, क्योंकि सेकंड ग्लोबल पावर इसको माना जाता है। इसके बाद सब कुछ है। अगर इसको अपने परमाणु हथियार इस्तेमाल करने हुए तो ये किसी भी प्रकार से कर सकता है, चाहे तो जमीन से, चाहे तो हवा से, या फिर पानी के अंदर से, तीनों ही क्षेत्रों में मजबूत है। इसकी एक मजबूती को दिखाता है। अब फिलहाल जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये मान रहे हैं कि एक्चुअल में आज के समय में पुतिन के पास सिर्फ तीन ही विकल्प बचे हैं। या तो पुतिन धमकी देते रहें, क्योंकि पुतिन ने पहले भी धमकी दी है, ठीक है, तो हो सकता है वो धमकियों पे ही टिके रहें, इस्तेमाल ना करें। या फिर दूसरा विकल्प ये है कि भाई अब आप किसी भी परमाणु हथियार का इस्तेमाल करो और शुरू करो एक न्यूक्लियर वॉर। या फिर तीसरा ऑप्शन ये है कि यह नाटो कंट्रीज के खिलाफ एक हाइब्रिड वॉर शुरू कर सकते हैं। तीन विकल्प बताए जा रहे हैं।
और सीधा सीधा माना जा रहा है कि अभी तक तो चीज़ें सीमित थी, लेकिन अब आने वाले समय में बढ़ती हुई देखी जा सकती है। ये पूरी की पूरी संभावना पूरी दुनिया में। हालांकि परमाणु हथियारों का प्रभाव पूरी दुनिया पर किस प्रकार से पड़ सकता है, ये बात हम सभी जानते हैं कि परमाणु हथियार कितने अधिक खतरनाक हैं और कितना ज़्यादा नुकसान इस दुनिया को पहुंचा सकते हैं। इन सभी चीज़ों को जानते हुए भी जहां एक तरफ हम देखते हैं कि दुनिया के सभी देश परमाणु हथियारों की दौड़ में आगे बढ़ रहे हैं और लगातार नए नए परमाणु हथियार बना रहे हैं, वहीं केवल इन परमाणु हथियारों को हम बनते हुए नहीं देख रहे हैं, बल्कि चलने की धमकियां भी देख रहे हैं। तो यही सब चीज़ें हम लोग के सामने फिलहाल आजकल चल रही है। तो हर एक मामले में संपन्न है अपने आप में पुतिन और यानी कि रूस, और सभी चीज़ें ये सभी प्रकार के हमले कर सकता है। इसी के साथ अब ये हर एक मामले में पर यानी कि ज़मीन से भी हमले कर सकता है, पानी से भी हमले कर सकता है और हवाई हमले भी ये कर सकता है, यानी कि तीनों ही प्रकार से यह परमाणु छोड़ सकता है। किस प्रकार की परमाणु शक्ति है इसके पास में, हमें ये भी समझनी होगी आज के समय में, यानी कितना ज़्यादा एम्पावर है अपने आप में, इस डाटा को भी हम लोग नकार नहीं सकते, इस डाटा को भी समझना होगा। तो देखिए आज के समय में अगर हम लोग टोटल पावर समझें इसकी, तो पता चलता है कि रशिया के पास में टोटल 5580 परमाणु हथियार हैं। कितने हैं? 5580, और यह दुनिया में सबसे ज़्यादा है, अमेरिका के पास भी नहीं है। हालांकि एक खास बात देखने वाली यह है कि इस 5580 परमाणु हथियारों की पूरी की पूरी गिनती के अंदर 1200 हथियार पुराने हैं। तो ऐसा माना जाता है कि 1200 का इस्तेमाल ये नहीं करेगा, क्योंकि इनकी जो प्रभाविता है, जो क्षमता है, वो वर्ष दर वर्ष काफ़ी घट गई है। तो इसी वजह से 1200 को साइड पहले ही कर दिया था, लेकिन 1200 को हटाने के बावजूद एक अच्छी खासी संख्या भी बच रही है। यानी ओवरऑल हम देख सकते हैं कि 4380 परमाणु हथियार बच रहे हैं, जो पूरी मजबूत स्थिति में है और पूरी दुनिया को कई बार खत्म कर सकते हैं। हालांकि ये कोई आज की बात नहीं है, जिस समय शीत युद्ध चल रहा था, शीत युद्ध के समय भी इसके पास में 40,000 परमाणु हथियार थे, जबकि इस समय यूएस के पास मात्र 30,000 परमाणु हथियार ही थे। तो उस समय भी यह यूएस से आगे चल रहा था, आज भी यूएस से आगे है। अब आज के समय में यह भी देखा जाता है कि जो इसके पास में 4380 परमाणु हथियार है, इनमें से 1710 को तो यह पहले ही तैनात कर चुका है, यानी कि इसके जो पूरी की पूरी क्षमता है परमाणु हथियारों की, उसमें से 1710 पहले ही तैनात है, बिल्कुल खड़े हुए हैं। बस कमांड देने वाली बात है, कमांड देने के बाद में जिस भी लोकेशन के लिए छोड़ा जाएगा परमाणु हथियार निकल जाएंगे और उसके बाद में भयंकर तबाही मचाएंगे इस दुनिया के अंदर। इस प्रकार से ये पूरी तैयारी किए बैठा है। मतलब आज के समय में हम लोग जिस प्रकार का जीवन जी रहे हैं और ये वर्तमान विश्व है, ये समझ लीजिएगा कि एक प्रकार से हम सभी लोग परमाणु हथियारों की सेज पर ही हैं और कभी भी ये हमारे जीवन को समाप्त कर सकते हैं। हालांकि भारत की स्थिति बहुत ज़्यादा सेफ है, लेकिन उसके बावजूद जब परमाणु हथियार गिरता है तो परमाणु बम गिरने के बाद में ना केवल उसी हिस्से को प्रभावित नहीं करता जिस हिस्से में गिरा, बल्कि उसके आसपास एक अच्छा खासा रेडियस कवर करता है और दूरगामी प्रभाव उसके देखे जा सकते हैं हर एक मामले में। तो 1710 तैनात है, कभी भी छोड़े जा सकते हैं, पूरे अलर्ट पे हैं, बस बटन दबाने की देरी।
अगर इन 1710 की स्थिति भी हम लोग समझें अच्छे से, मतलब कि इसके तहत भी किस किस प्रकार से चीज़ें चल रही हैं, और तो इसमें भी हमें यह पता लगता है कि अब यूक्रेन की, रशिया की जो आज के समय में स्थिति है वो ये है कि 870 परमाणु हथियार ऐसे हैं जिन्हें यह ज़मीन से छोड़ सकता है, यानी कि सरफेस से, ठीक है, सरफेस से हमला कर सकता है इसके माध्यम से। वहीं इसके अलावा 640 इसके पास में ऐसे हैं जिन्हें जल मार्ग से यानी कि पनडुब्बी के माध्यम से छोड़ सकता है, हमला कर सकता है। तो पनडुब्बी के मामले में भी एम्पावर है, यानी कि वाटर वाले एरिया में भी इसने अपने आप को तैयार रखा हुआ है पूरा का पूरा। इसके अलावा हम साथ साथ में यह भी देखते हैं कि इसके 200 परमाणु हथियार ऐसे हैं जिन्हें यह विमानों के माध्यम से हवाई क्षेत्र से छोड़कर किसी भी देश की भूमि को समाप्त कर सकता है। तो ये चीज़ें अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और अपने आप में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक स्थिति को दिखा भी रही है। हालांकि वर्ष 2023 से ही चर्चाएं चल रही हैं कि रशिया फिर एक बार अपने परमाणु परीक्षणों की तरफ आगे बढ़ सकता है और नए परमाणु हथियारों को तेजी से तैयार कर सकता है। उसके पीछे का रीज़न यह है कि वर्ष 2023 में रशिया ने सीटीबीटी से एग्जिट के लिए एक प्रस्ताव पास किया था, कॉम्प्रहेंसिव टेस्ट बैन ट्रीटी। तो परमाणु परीक्षणों को जो रोकती है संधि या परमाणु विस्तार को जो संधि रोकती है, उस संधि के तहत पहले रशिया शामिल था, लेकिन उसने 2023 में इसमें से खुद को पीछे खींचने के लिए विधेयक पास कर दिया था। और आज की स्थिति में रशिया कहता है कि अगर कभी भी अमेरिका ने परमाणु परीक्षण किया तो मैं भी करूंगा, मैं पीछे नहीं रहने वाला हूं। तो इस तरफ भी रशिया आगे बढ़ रहा है 2023 से, तो ये कोई आज की बात रह नहीं गई है। अब पूरी दुनिया के अस्तित्व पर संकट है, किसी एक के पे नहीं, और हो सकता है कि ये चीज़ें कुछ बड़े स्तर पर पहुंच जाए। और देखा जाता है कि रशिया ने सिर्फ और सिर्फ न्यूक्लियर वेपन्स बनाए ही नहीं है, बल्कि यह इस तरफ हमेशा तैयार भी रहता है। जैसे कि आप कभी भी अगर देखते हैं कि व्लादिमीर पुतिन साहब जो हैं, व्लादिमीर पुतिन कहीं भी जाते हैं, कहीं भी घूमते हैं, अपने देश में हो चाहे किसी दूसरे देश में गए हुए हो, तो उनके साथ में एक खास ब्रीफ केस चलता है। ये खास ब्रीफकेस आप हमेशा देखेंगे कि व्लादिमीर पुतिन के पास होगा, केवल दिन में ही नहीं बल्कि रात में जब वह सोते भी हैं तो भी उनके पास ही होता है ये ब्रीफकेस, इतना अधिक खास है। दरअसल ये जो ब्रीफकेस है, इस ब्रीफकेस को चैगेट कहा जाता है और इस चैगेट की खास बात यह है कि यह पूरे के पूरे रूस की परमाणु प्रणाली का ही एक खास हिस्सा है और रूस की परमाणु प्रणाली के अंदर ये एक प्रकार का रिमोट कंट्रोल है। यहाँ से ये कभी भी संदेश भेज सकते हैं कि परमाणु हमला कर दिया जाए और इसको लेकर के हमेशा घूमते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये हमेशा तैयार रहते हैं, जब इनका मन हुआ, जब मूड खराब हुआ, जब इनको दिखी चीज़ें कहीं भी गड़बड़ हो रही है, तो उस समय ज़रूरी नहीं है कि ये अपने देश में रहें, ये किसी भी देश में रह करके बटन को दबा करके परमाणु वॉर को शुरू कर सकते हैं, ये इनके हाथ में। तो इतना अधिक चीज़ों को उन्होंने मैनेज अपने हाथ में किया हुआ है। आज के समय में दुनिया में अगर हम परमाणु हथियारों की स्थिति समझते हैं तो जैसा कि आपको बता चुका हूँ, सबसे आगे चल रहा है दौड़ में रशिया, सबसे अधिक परमाणु हथियार 4380, इसके बाद यूएस है 3708, इसके बाद तीसरा स्थान चाइना का है, मात्र 500, जहां दुनिया की दो बड़ी महाशक्तियां, एक 4380 और दूसरा 3708 न्यूक्लियर वेपन्स लिए बैठा हुआ है, वहीं चाइना के पास मात्र 500 है। वहीं बाकी देशों की स्थिति तो और भी ज़्यादा कम है, फ्रांस के पास 290, यूके के पास 225 और हमारे पास में एक सौ बहत्तर। हालांकि पहले हमारे पास में एक सौ चौंसठ हुआ करते थे, 2023 में हम लोगों ने आठ नए परमाणु तैयार किए, जिसके बाद से हमारे पास में संख्या एक सौ बहत्तर हो गई है। पाकिस्तान 2022 के बाद से 170 पे ही टिका हुआ है, क्योंकि 2023 में इसने विस्तार नहीं किया। इसराइल के पास 90 और नॉर्थ कोरिया के पास 50। ये है दुनिया के हमारे कुछ खास परमाणु संपन्न देश। तो इस दौरान मजबूत स्थिति में ये सारे के सारे हैं, कोई भी न्यूक्लियर वॉर शुरू कर सकता है, लेकिन फिलहाल सभी का मामला शांत है। लेकिन रशिया और यूएस कोल्ड वॉर खत्म करने के बाद भी कोल्ड वॉर खत्म नहीं कर पाए हैं, उसके बाद भी अनेक मोर्चों पर तनातनी चल रही है। आज भी अगर हम लोग Russia Ukraine War को समझते हैं तो एक्चुअल में ये Russia Ukraine War नहीं है, बल्कि Russia versus Ukraine and West war चल रहा है, या यूक्रेन एंड नाटो वॉर इसको हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि पूरा वेस्ट और नाटो कंट्रीज यूएस साथ में सब इन्वॉल्व है रशिया के खिलाफ। सब चाहते हैं कि रशिया को प्रभाव पड़े, रशिया यहाँ पर परेशान हो, लेकिन रशिया मजबूत स्थिति में तो दिक्कत है, उसको आप ज़्यादा दे नहीं पा रहे। ये पूरी दुनिया की स्थिति है। हालांकि जहां एक तरफ हमने यह देखा कि ज़ेलेंस्की ने वेस्टर्न कंट्रीज से ये परमिशन मांगी है कि आप मुझे इजाज़त दें कि मैं लंबी दूरी की मिसाइलें या हथियारों का इस्तेमाल कर सकूं रशिया के खिलाफ, वहीं इन्होंने खास चीज़ यह भी दिखाई है कि इन्होंने भारत को इन्विटेशन भेजा है। भारत को मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इन्विटेशन भेजा है, क्योंकि ये चाहते हैं कि सेकंड पीस समिट जो होने वाली है पुतिन और ज़ेलेंस्की के बीच में, उसमें मोदी इन्वॉल्व हों। और आज के समय में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर के पूरी दुनिया में ही बातें चल रही हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज के समय में दुनिया की एक ऐसी खास शख्सियत बन चुके हैं जो Russia Ukraine War को खत्म करा सकते हैं। और ये बात हम लोगों ने देखी भी है कि जिस समय इन्होंने वॉर शुरू किया था तो नरेंद्र मोदी ने साफ कह दिया था that this is not the era of war, पर उसके बावजूद वॉर लगातार बनी हुई है, वॉर चल रही है बिना किसी दिक्कत परेशानी के। तो यहाँ पर भी थोड़ी सी समस्याएं हैं। अब चीज़ों को समाप्त करना चाहते हैं लेकिन समाप्त नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि वेस्ट का इन्वॉल्वमेंट से लगातार लड़वाए जा रहे हैं दोनों ही देशों को। तो सेकंड पीस समिट जो होने वाली है उसमें मोदी जी को बुलाया गया, कहा है कि दोनों देशों के बीच मध्यस्थता करा सकते हैं, और काफ़ी एक्टिव भी दिखे हैं अपने तीसरे कार्यकाल में। ये ये भी चीज़ देखी, क्योंकि जुलाई के महीने में रशिया गए, पुराना दोस्त है, मित्र है, तो मित्रता निभाई, रशिया के पास गए, मिलजुल करके आए, बातें करके आए, समझा के आए, लड़ाई नहीं करनी है। लेकिन साथ साथ फिर यह भी देखा गया कि जुलाई के बाद अगस्त के महीने में पहुंच गए ज़ेलेंस्की के पास, इसको भी समझाया। तो दोनों तरफ ये मोर्चा संभाले हुए हैं, दोनों के बीच मध्यस्थता निभा रहे हैं। इसी वजह से पूरी दुनिया कह रही है कि सिर्फ भारत ही है जो दोनों देशों के बीच संघर्ष को समाप्त कर सकता है, शांति की बहाली कर सकता है। अभी तक तो नहीं हुई है, लेकिन सेकंड पीस समिट के बाद क्या चीज़ें सामने आएंगी वो देखा जाएगा। लेकिन फिलहाल भारत को इन्वाइट किया गया, तो समझ में नहीं आ रहा है फिलहाल अभी कि दुनिया किस तरफ जाएगी। क्या ये दोनों हाथ मिला करके फिर एक बार शांति स्थापित करेंगे या फिर हो जाएगा रशिया और नाटो के बीच में न्यूक्लियर वॉर। देखेंगे।
आने वाले एपिसोड्स में या पिक्चर में, ठीक है, जैसे भी स्थिति चल रही है पूरी दुनिया में। लेकिन फिलहाल पढ़ते जानते समझते हुए ऐसे हम लोग रहेंगे इंटरनेशनल रिलेशंस। और एक सरल से प्रश्न का उत्तर आप लोग को अब कमेंट में मुझे जरूर से देना है, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए इस प्रश्न का उत्तर। विश्व के सर्वाधिक परमाणु हथियार निम्नलिखित में से किस देश के पास हैं? अमेरिका, जर्मनी, भारत या रूस? आप लोग को प्रश्न का उत्तर पता है। और वीडियो पसंद आई है तो बाकी साथियों तक शेयर जरूर करना है। वीडियो को लाइक के बिना कहीं नहीं जाना है। बाकी की बातें हम लोग करेंगे अगले वीडियो में कुछ नए विषयों के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे विदा। Thank you so much.